हेलो, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे अपने चैनल में Shukla's Kitchen with Fun में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मेथी और आलू की सब्जी की रेसिपी, जिसमें ना तो लहसुन है ना ही प्याज है। तो सभी लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए, यहाँ पे मैंने मेथी को साफ़ करके धो लिया है, आलू को भी मैंने छील के धो के बारीक बारीक कट कर लिया है। और अब हम क्या करेंगे, गैस पे एक पैन रखेंगे, पैन के अंदर हम ऑयल डाल देंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे। दोस्तों, इसमें लहसुन प्याज नहीं पड़ेगा, फिर भी ये सब्जी इतनी स्वादिष्ट बनती है ना, तो प्लीज़ आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा पूरा देखिएगा। ऑयल के गर्म होते ही मैंने यहाँ पे हींग डाल दिया है और हींग के बाद मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल दूंगी। इस सब्जी में हमें किसी भी एक्स्ट्रा मसाले को ऐड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है और फटाफट से बन जाती है। और अब हम क्या करेंगे, इसमें कटे हुए आलू ऐड कर देंगे और उन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel Shukla's kitchen with fun. और अब देखिए, ये जो आलू है हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मैं एक चीज़ डालना इसमें भूल गई थी शुरुआत में, तो ये देखिए जो सूखी हुई जो लाल मिर्च होती है ना, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो आप क्या करिएगा, जब ऑयल गरम करें तब पहले आप सूखी लाल मिर्च डाल दीजिएगा, उसके बाद हींग और हल्दी डालिएगा। और साथ ही में अगर आप बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालना चाहते हैं तो वो भी आप उसी टाइम डाल दीजिएगा। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके और इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। नमक की मात्रा कम रखिएगा, क्योंकि जो हरी पत्तेदार सब्जियां होती हैं उसमें हमें नमक थोड़ा कम डालना चाहिए। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों ध्यान रखिए, अभी मैंने इसमें मेथी ऐड नहीं करी है, मेथी हम बाद में डालेंगे, क्योंकि जो आलू है उन्हें पकने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो पहले हम आलू को ढक करके अच्छे से पका लेंगे और जो गैस का फ्लेम है वो एकदम लो रखेंगे। और बीच-बीच में हम इस तरीके से चलाते रहेंगे, आलू को देखते रहेंगे कि ये फ्राई हो रहे हैं कि नहीं, और ये सब्जी जो है वो लगे भी नहीं कढ़ाई में। तो हमें इस तरीके से बीच-बीच में इस तरह ऐसे चलाते रहना चाहिए। और फिर से हम इसे ढक करके एक मिनट के लिए पका लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं ये जो आलू है अच्छे से पक चुके हैं। हमें लगभग 80% तक आलू पका लेना है। आप देखिए जब आलू ऐसे दिखने लगे तो आप समझ जाइए कि आलू पक चुके हैं। और अब हम इसमें मेथी ऐड कर देंगे। तो जब आप मेथी डालें तो एक साथ पूरी मेथी मत डालिएगा, क्योंकि आप देखेंगे कि जब हम डालेंगे ना मेथी तो पहले तो पूरी कढ़ाई भर जाती है। तो हमें थोड़ी-थोड़ी करके इसमें मेथी डालनी है। इसे चलाते रहेंगे तो वो नीचे बैठने लगेगी। उसके बाद जो बची हुई मेथी होती है वो आप इसमें डाल दीजिएगा।
दोस्तों, सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं, मार्केट में हरी हरी मेथी मिलने लगी है तो आप अपने घर में इसे बनाइए, खाइए और हाँ मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है। मेरे घर पे ये सब्ज़ी वीक में दो से तीन बार तो बनती बनती है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को भी इतनी पसंद है methi aloo की sabji, कि आपके यहाँ पे भी इसी तरीके से हर हफ्ते में दो तीन बार सब्जी बनती है या इससे कम या ज़्यादा बार, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और फिर से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा कि मेथी डालने के बाद आप इसे ढकेंगे नहीं, क्योंकि देखिए ऑलरेडी इतना पानी रिलीज़ कर देती है, तो अब आपको ढक्कन नहीं लगाना है, आपको ऐसे ही मेथी को पकाना है, क्योंकि जो आलू हैं वो तो ऑलरेडी पके हुए होते हैं, तो अब इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और ये देखिए अब इसने कलर भी पूरा चेंज कर दिया है, जो पानी जो इसने रिलीज़ किया था वो भी देखिए पूरा सूख गया है, तो मतलब कि जो सब्जी है पूरी अच्छी तरीके से रेडी हो चुकी है। तो बस अब हम इसे सर्व कर देते हैं। तो ये देखिए बन चुकी है मेथी आलू की सूखी सब्जी बिना लहसुन प्याज के। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप एक लाइक तो कर ही सकते हैं, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो please subscribe Shukla's kitchen with fun. अपने कमेंट भी करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care.